आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि बाबा kedarnath की पैदल यात्रा में कितना समय लगेगा और अगर आप हेलीकॉप्टर से दर्शन करना चाहते हैं तो उसका चार्जेस कितना होगा, घोड़े एवं खच्चर से दर्शन करना चाहते हैं तो उसका चार्जेस क्या होंगे, मंदिर के भीतर जलाभिषेक का समय क्या होता है, इसके साथ ही साथ इस यात्रा में आपका कितना खर्चा होगा वो भी स्टेप बाय स्टेप कवर करने वाले हैं। तो चलिए यात्रा की शुरुआत करते हैं। जय श्री केदार, हर हर महादेव।
हेलो दोस्तों, आप सभी का SAFAR INDIA के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कमल और आज मैं आ चुका हूं दोस्तों बाबा केदार की नगरी केदार धाम में। तो किस तरह से आप यहां पहुंच सकते हैं, रुकने की क्या व्यवस्था होगी और यहां से रिलेटेड हर एक छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन आज के इस ब्लॉग में कवर करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए मेरे साथ दर्शन कीजिए बाबा केदार धाम।
हमने अपनी जर्नी की शुरुआत की थी chhattisgarh के rajnandgaon स्टेशन से। ट्रेन का नाम है राजधानी एक्सप्रेस, जो बिलासपुर से दिल्ली तक जाती है, जिसका फेयर लगा हमें थर्ड ए सी का तेईस सौ रुपये।
फाइनली भाई हम लोग दिल्ली पहुंच चुके हैं अभी।
दिल्ली से हरिद्वार तक हमने एक प्राइवेट टैक्सी बुक किया था, जिसका किराया हमें लगा तीन हज़ार रुपये।
भाई हम लोग दिल्ली से हरिद्वार जा रहे हैं और हम लोग का जो फेयर लगा है तीन हज़ार रुपये एक गाड़ी का, है ना, दो गाड़ी का मतलब छः हज़ार रुपये। गाड़ी है अपना डिज़ायर। अगर आपको दिल्ली से हरिद्वार जाना हो या हरिद्वार से दिल्ली आना हो तो भैया से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अभी हम आ चुके हैं भाई यहाँ के पंडित ढाबा में खाने। तो भाई हमारा डिलक्स थाली आ चुका है। है भाई खाना यहाँ का ओवरऑल जो है यहाँ का खाने का जो टेस्ट है वो लाजवाब है। उसके बाद हम यहाँ से रवाना होते हैं हरिद्वार के लिए। गर्मी के हिसाब से बहुत ज़्यादा बेटर है कि भाई आप प्राइवेट टैक्सी कर ले ताकि आपको किसी भी प्रकार के परेशानी ना हो। तो ये हर की पौड़ी के पास ही स्थित है आपका होटल।
हरिद्वार में हमने सबसे पहले एक होटल बुक किया, जिसका रूम चार्जेस पंद्रह सौ रुपये था।
हिमालय डिपो वाली गली, गली number one, Haridwar. Mobile number आप यहाँ से स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। ये है ट्रिपल बेड, डबल बेड, अच्छा है।
बाबा kedarnath के दर्शन से पहले हमने सबसे पहले हरि की नगरी हरिद्वार के हर की पौड़ी में हमने सबसे पहले गंगा स्नान किया। उसके बाद यहाँ की प्रसिद्ध गंगा आरती का आनंद लिया।
और ये देखिए भाई यहाँ से पूरे गंगा नदी के नज़ारे।
हमारा रजिस्ट्रेशन बाबा kedarnath yatra के लिए नहीं था तो हमने रात में ही लाइन लग ली थी क्योंकि सुबह तक काफ़ी भीड़ हो चुकी थी।
और यहाँ का जो रजिस्ट्रेशन जो चालू होने का टाइम है सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक। और अभी से देख सकते हैं यहाँ का पूरा भीड़ भाड़। ये देखिए भाई इस तरह से लाइन। यहाँ मतलब यहाँ आने से पहले ये बोल दिया भाई कि आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, जैसा कि पुलिस जी ने बताया भाई कि यहाँ आपको कोई भी फॉर्म वॉर्म फिलअप करने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए या आधार कार्ड का फ़ोटो मोबाइल में होगा तो भी चले थे। अब भाई लोग भी जैसे फ़ोटो कॉपी के लिए गए थे, इतने देर लाइन लगे थे, जीरोक्स का पंद्रह रुपये लगा भाई। तो इसलिए भाई आप लोग ध्यान रखें, तो अगर यहाँ आ रहे हैं ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए तो आपके पास केवल एक आधार कार्ड या आधार कार्ड का फ़ोटो होना चाहिए, इतना काफ़ी है ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए। एक व्यक्ति एक बार में केवल पाँच लोगों का ही ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
रजिस्ट्रेशन से पहले ही हमने अपनी यात्रा के लिए एक बोलेरो बुक कर दिया था जिसके छः दिन के चार्जेस पच्चीस हज़ार रुपये थे। इसमें kedarnath, बद्रीनाथ, धारी देवी माता मंदिर आदि शामिल थे।
चार हर हर महादेव।
देवप्रयाग,
ऋषिकेश से देवप्रयाग, फिर गुप्त काशी, गुप्त काशी के बाद सीतापुर, सीतापुर होते हुए सोनप्रयाग, उसके बाद गौरीकुंड।
गुप्तकाशी, सोनप्रयाग, उसके बाद गौरीकुंड, उसके बाद चढ़ाई स्टार्ट।
सबसे पहले आ चुका भाई देवप्रयाग। तो रास्ते में हम रुके भाई न्यू नेगी रेस्टोरेंट है भाई, डेढ़ सौ रुपये थाली है जिसमें आपका दो रोटी है, सब्जी है, सलाद है, अचार है, कढ़ी है। टेस्ट करके बताते हैं आपको यहाँ का खाना कैसा है। और हमारे भाई लोग तो पहले ही शुरू हो चुके हैं, बहुत बढ़िया टेस्ट है, बता रहे हैं भाई रिव्यू।
बहुत बढ़िया टेस्ट है।
तो अभी हम आ चुके हैं अलकनंदा और मंदाकिनी के संगम स्थल रुद्रप्रयाग। ये देखिए भाई यहाँ का सुंदर सा नज़ारा, तरफ मंदाकिनी नदी, दोनों का बीच का बहाव देख सकते हैं, अलग से अलग आपको नज़र आ जाएगा।
हरिद्वार से लगभग सुबह के नौ बजे हम निकले थे और सीतापुर पहुंचते तक लगभग शाम हो चुकी थी। और सीतापुर में रुकने के लिए आपको कई लग्जरी होटल रास्ते में ही मिल जाएंगे,
होटल जे पी जी पैलेस। तो अभी हम आ चुके हैं सोनप्रयाग।
लेकिन हमने अपना स्टे सोनप्रयाग में किया क्योंकि यहाँ आपको काफ़ी अच्छे रूम्स बजट में मिल जाते हैं और यहाँ सामने पूरा मार्केट होता है।
तो हमने यहाँ स्टे किया भाई सैनिक होटल एंड रेस्टोरेंट। तो भाई ये जो डबल बेड वाला रूम है, क्या रेट पड़ रहा है अभी अपने को ये?
ये पड़ा है आपको दो हज़ार।
इस होटल का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
का स्वागत है।
अभी सोनप्रयाग से निकले हैं, लगभग चार बजकर पैंतालीस मिनट में निकले हैं। ये एक्चुअली भीड़ भाड़ को कंट्रोल कर सके इसलिए बनाया गया है, देख सकते हैं सिंगल वे लाइन। हम लोग सोनप्रयाग से गौरीकुंड के लिए ब्रिज क्रॉस होते, पहले जो लाइन है गौरीकुंड से लगता था, अब सोनप्रयाग से ही जो लाइन जो है वो चालू कर दिया गया। सोनप्रयाग से गौरीकुंड के लिए प्राइवेट टैक्सी लगा हुआ है जिसका पचास रुपये प्रति व्यक्ति किराया है। तो सोनप्रयाग से गौरीकुंड पहुँचने में हमें लग गए भाई लगभग एक घंटे।
गौरीकुंड में आपको बहुत सारे लॉकर रूम मिल जाएंगे। अगर आप चाहें तो एक्स्ट्रा लगेज के लिए सौ रुपये में अपना एक्स्ट्रा सामान छोड़ सकते हैं।
ये सुविधा बना दिया गया भाई क्योंकि पहले नहीं था। तरफ जो है आ चुके हैं अपन गौरीकुंड, हाँ गर्म जल में हम स्नान कर लेते हैं भाई। इस तरफ जो है जेंट्स वाला है और लेडीज़ वाला जो है बैक साइड में है। और यहाँ की खास बात, यहाँ का पानी जो है हमेशा गर्म रहता है। तो भाई अभी हम लोग गौरीकुंड से स्नान कर चुके हैं और एक गौरीकुंड में स्नान करने का भी एक अलग ही है, पूरी थकान दूर हो गई भाई।
पूरी थकान दूर होगी।
अगर आपको घोड़े वगैरह बुक करना हो तो आप यहीं बुक कर ले, अगर आप आगे आप बुक करेंगे तो हो सकता है आपको चार्जेस कुछ ज़्यादा लगे। यहाँ का मेन पड़ाव जो है आ चुका है। गौरीकुंड से kedarnath का जो सफ़र है लगभग सोलह से बीस किलोमीटर का रहता है।
गौरीकुंड से kedarnath घोड़े खच्चर से जाने के लिए वन साइड चार्जेस होता है three thousand two hundred rupees और बोथ साइड चार्जेस होते हैं five thousand two hundred rupees.
है खच्चर वगैरह का है जो गवर्नमेंट जो है रेट जो है यहाँ लिखा हुआ है।
वहीं टोली और पालकी में ten thousand to twelve thousand rupees charges होते हैं, जिसमें वेट के हिसाब से आपको भुगतान करना पड़ता है।
तो अपने सहारे के लिए भाई डंडी ज़रूर ले ले ताकि आपको चढ़ने में आसानी हो। और हर महादेव। अब हम यहाँ से जा रहे हैं भाई जंगल चट्टी की ओर।
इसके अलावा आप पिट्टू से भी kedarnath dham जा सकते हैं, जिसका one side charges five thousand to eight thousand rupees होता है, जिसमें पिट्टू के चार्जेस वेट के हिसाब से काउंट होते हैं।
इस बार जो है जगह जगह जो है शौचालय की सुविधा कर दी गई है, वो बहुत सही काम किया गया है क्योंकि लेडीज़ लोग के लिए थोड़ा सा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। के दौरान पानी पीते रहे, धीमी गति से विश्राम करते हुए चले। रास्ता कई जगह में उबड़ खाबड़ है, संभालते हुए चले आप। जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। और घोड़े पीछे चढ़ते रहते हैं भाई, तो घोड़े वोड़े से आप विशेष सावधानी रखें भाई। जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाएंगे और भाई नज़ारे देखिए आप, ज़बरदस्त।
अभी रास्ते के दाहिने तरफ बहुत ही खूबसूरत मंदाकिनी नदी के साथ गौरीकुंड से सात किलोमीटर दूर रामबान तक चलेंगे।
पैदल यात्रा के दौरान ये जो लकड़ी है भाई बहुत हेल्पफुल है भाई। आप जैसे जैसे चढ़ाई आते जाएगा आपको महसूस होगा भाई। अपने साथ ग्लूकोज का बॉटल रखिए क्योंकि आपकी यात्रा बहुत लंबी होती है, आराम से पीते पीते जाए तो आराम से आपकी यात्रा सफल हो जाएगी।
गौरीकुंड से लगभग साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी पर है चीरबासा भैरव मंदिर।
अपने साथ खाने पीने की सामग्री रखें क्योंकि थोड़ा थोड़ा खाते जाए और धीरे धीरे आगे बढ़ते जाए जाइए। जय श्री केदार, हर हर महादेव।
आपको खाने पीने के लिए बहुत से दुकान मिल जाएंगे, आप चाहे तो अपना लंच भी कर सकते हैं।
हर हर महादेव। बम का नारा है, बाबा एक सहारा है, हर हर महादेव। कैसी रही अब तक की यात्रा आपकी?
अभी तो चल रही है, देखते हैं यहाँ तक आ गए आगे।
चलो ठीक है, जय श्री केदार, हर हर महादेव।
और जय श्री केदार, हर हर महादेव।
तो बाबा केदार का मंदिर यहाँ से लगभग ग्यारह किलोमीटर की दूर पर स्थित है। अभी पहाड़ी से पत्थर गिरने का भय है, कृपया उचित दूरी बनाकर चले। अरे देखिए भाई, जबरदस्त। तो लगभग हम लोग बाबा का नाम लेते लेते आधा पड़ाव जो है पार कर चुके हैं।
गौरीकुंड से लगभग छः किलोमीटर की दूरी पर है भीमबली। भीमबली में सभी भीमबली का दर्शन करके ही हम आगे यात्रा करते हैं।
पुलिस चौकी भीमबली का पड़ाव जो है हम लोग अभी क्रॉस हो रहे हैं। घोड़ा खच्चर prepaid counter Bhimbali last counter है। खच्चर स्वामी शुल्क सोलह सौ पचास, व्यवस्था शुल्क डेढ़ सौ, कुल योग। यहाँ से आपको दो पड़ाव देखने को मिलेंगे भाई, जिसमें से एक पड़ाव ये है जिसमें आपका खड़ी चढ़ाई जो है कम रहेगी, लेकिन वो एक से दो किलोमीटर एक्स्ट्रा पड़ता है। हम इस वाले पड़ाव में जा रहे हैं जिसमें किलोमीटर कम पड़ता है भाई। अगर बाई चांस आपको थकान हो रहा हो, नहीं जा पा रहे हो, तो यहाँ से भी आप घोड़े कर सकते हैं। पहाड़ ये शायद घोड़ों के रुकने का स्थान है भाई। और अभी हम आ चुके हैं नदी के पास भाई। यहाँ सेल्फी फोटोग्राफी जानलेवा हो सकता है काटते हुए, और मतलब एक अलग ही मज़ा है भाई।
हाँ।
लेकिन भाई यहाँ पानी का बहाव बढ़ जाएगा तो आपको भागना पड़ेगा। हम लोग थोड़ा सा दूर है इसलिए यहाँ बैठे हुए हैं, नहीं तो रिस्क नहीं लेते भाई।
ऐसा फील कर रहे हो आप?
बहुत ही ज़बरदस्त फील है, बहुत ही ज़बरदस्त भेल बना के हम लोग खा रहे हैं यहाँ पर।
यहाँ का भी एक बहुत आनंद। नदी क्रॉस होते ही आपकी असली चढ़ाई शुरू होती है। जय श्री केदार, जय श्री केदार, हर हर महादेव, हर हर महादेव। तो kedarnath जो है भाई यहाँ से लगभग साढ़े आठ किलोमीटर है, बेस कैंप साढ़े छः किलोमीटर, बड़ी लिंचोली तीन किलोमीटर, छोटी लिंचोली एक किलोमीटर।
अगर आप अपने पैसे बचाना चाहते हैं तो आपको जगह जगह वाटरफॉल के झरनों से आता हुआ शुद्ध पानी मिल जाएगा, इसलिए खाली बोतल अपने साथ रखें, क्योंकि ऊपर ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस अधिक होते हैं, इसलिए हर चीज़ आपको अधिक दाम पर मिलती है।
तो यहाँ से दूरी बची हुई है बाबा के धाम के लिए आठ किलोमीटर।
नेपाल से तेरह तारीख से आए हो?
हाँ।
अच्छा, फिलहाल सीजन है, मतलब कपाट खुला तब आते हो, है ना? फिर कपाट बंद होता है फिर चले जाते हो।
हाँ रोज।
हाँ वही पूछ रहा हूँ वही पूछ रहा हूँ। ठीक है, अभी पूरा थकान जो है यही से मिटना चालू हो रहा है भाई। अब ऊपर चलते हैं आगे। भाई कैसा एक्सपीरियंस रहा मेरे भाई?
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है भाई, थकान थोड़ा भी नहीं लग रहा है, बस बाबा है साथ में, यात्रा सफल होगी।
थकान और हर भाई शॉर्टकट रास्ता भी एक्चुअली शॉर्टकट हो जाता है भाई, लेकिन रिस्क भी रहता है। और ये देख लो घोड़े का रिस्क
पूरे रास्ते में एयरटेल और जियो का नेटवर्क स्ट्रॉन्ग था।
जो है लगभग तीन बज चुका है। यह बता रहे हैं कि यहाँ से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर और बचा हुआ है। इसमें दो किलोमीटर ट्रैकिंग है और दो किलोमीटर आपको पैदल चलना पड़ेगा। यहाँ से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर है बाबा केदार मंदिर। घोड़ा जो है मंदिर से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर छोड़ देता है, उसके बाद आपको पैदल यात्रा करनी होती है अगर आप घोड़े से आ रहे हैं तो। और जैसे जैसे चढ़ते जा रहे हैं ठंड जो है बढ़ते जा रही है। भाई आप जब चढ़ाई कर रहे हो तो बेटर होगा कि आप जो रास्ता बना है उसी से चढ़े। कहाँ से आए हो भाई आप?
हरियाणा से।
हरियाणा। कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
बढ़िया।
बढ़िया। रुकते tent colony Nandi base camp और उसके आगे है हमारा स्टे।
हम लोग जिस टेंट में रुके थे उसके चार्जेस वन पर्सन के चार सौ रुपये थे, जिसमें माइनस टेम्परेचर की स्लीपिंग बैग दी जाती है, जिसमें ठंड बिल्कुल भी नहीं लगती। लेकिन आपको यह टेंट ढाई सौ रुपये से तीन सौ रुपये में भी मिल सकता है। हम लोगों ने एक्चुअली कॉल में एडवांस में बुक कर चुका था। लेकिन टेंट लेने से पहले आप याद रखें कि आपको पब्लिक टॉयलेट ही मिलता है जो ओपन में बना हुआ होता है।
अगर किसी भी प्रकार की तबीयत ख़राब हो तो यहाँ बना हुआ है भाई Swami Vivekananda health mission society. और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ पूर्णतः निःशुल्क चिकित्सा सुविधाएं हैं भाई। यहाँ से फ्रेश होकर हम निकल रहे हैं बाबा के मंदिर के लिए।
वहीं हेलीकॉप्टर से दर्शन में लगभग नौ हज़ार रुपये में बोथ साइड चार्जेस होते हैं, जो आपको एक से दो महीने पहले ही आपको बुक करना होता है, जो कि आप इनकी ऑफिशियल साइट में बुक कर सकते हैं।
तो देख सकते हैं हेलीपैड से जो है लाइन लगा हुआ है भाई अभी दर्शन के लिए। हेलीपैड से अपन आए हैं, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस?
बहुत अच्छा, they are very cooperative.
Charge लगभग कितना लगा?
पैंतालीस सौ।
पैंतालीस सौ रुपये में सिर्फ ऊपर का आने का, और रिटर्न के लिए?
हाँ, सिर्फ आने का। रिटर्न के लिए देखो सुबह पैदल, वैसे उन्होंने तो पैंतीस सौ बताया है।
हाँ अच्छा अच्छा। अपन कब बुक किए थे इसको? मतलब प्री बुकिंग होता है बोलते हैं,
हाँ, प्री बुकिंग होता है एक महीने पहले।
एक महीने पहले ना।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। टेंट अगर आपको लेना हो तो इसके आगे ही ले, अगर इसके पहले लेंगे आपको टेंट तो आपको काफ़ी चलना पड़ेगा। दर्शन हेतु टोकन यहाँ से प्राप्त करें, तो इस तरह से पंजीयन के बाद टोकन प्राप्त होता है।
बरसात के समय ग्लेशियर गिरने का खतरा बहुत अधिक होता है, इसलिए आपको जुलाई एवं अगस्त में आपको सबसे कम भीड़ भाड़ आपको देखने को मिलेगा। द्वापर युग से आज तक देश विदेश से हजारों श्रद्धालु अपने सातों जन्मों के पापों से मुक्ति पाने के लिए देवभूमि uttarakhand के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित गौरीकुंड से सोलह किलोमीटर पैदल रास्ते में देवाधिदेव महादेव के स्वयंभू ज्योतिर्लिंग kedarnath dham के दर्शन के लिए पहुंचते हैं।
तो पिट्ठू जो है आपका पूरे मंदिर प्रांगण तक आता है। यहाँ से हम प्रसाद के लिए ले रहे हैं भाई। जय श्री माँ। भी आपका रजिस्ट्रेशन जो है चेक हो रहा है। अब जो है एक बजे जो है मंदिर का कपाट खुल चुका है दर्शन के लिए।
रात में मंदिर में आपको दर्शन में कम समय लगेगा, जबकि सुबह दर्शन के लिए काफ़ी भीड़ होगी। सुबह पाँच बजे से दोपहर लगभग बारह बजे तक जलाभिषेक का टाइम होता है, उसके बाद बाबा का श्रृंगार किया जाता है। वहीं यहाँ आने का जो सबसे अच्छा समय है सितंबर अक्टूबर, जब भीड़ भाड़ भी कम होती है और आप आराम से यहाँ दर्शन कर सकेंगे।
और इस तरफ है भोले बाबा का अमृत कुंड, जहाँ का जल लेने के लिए, जहाँ का तो यहाँ आपको दस रुपये देकर आपको जो भी डब्बा रहता है उसको भरवा सकते हैं।
kedarnath dham के पीछे आते ही ये वाली भीमशिला नजर आएगी। दो हज़ार तेरह में आपदा आई तो इसी भीमशिला ने kedarnath मंदिर को बचाया था।
भीमशिला के ठीक पीछे स्थित है श्री आदि शंकराचार्य समाधि। आदि शंकराचार्य जी की भव्य मूर्ति जो मंदिर के ठीक पीछे स्थित है।
यहाँ पर कभी भी मौसम बदल जाता है, इसलिए अपने साथ छाता, रेनकोट एवं गर्म कपड़े रखना जरूरी होता है।
और केदार बाबा मंदिर के ठीक तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है भैरव बाबा का मंदिर। तो ये जो है नदी का पड़ाव, और जैसे ही इस तरफ आएंगे तो राइट साइड में है भाई आपका एक होटल, तो गली है उसके राइट साइड में है ये होटल जहाँ हमने स्टे किया है।
ये वाला रूम हमें पड़ा है एक हज़ार रुपये पर पर्सन और हम लोग आठ लोग हैं तो आठ हज़ार रुपये का रूम है ये।
गीजर लगा हुआ है, ठीक है, गीजर भी लगा।
बाबा kedarnath की यात्रा के समय क्या क्या चीज़ें जो रखना ज़रूरी है वो आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो डिस्पोजेबल रेनकोट और अपने साथ इलेक्ट्रॉल पाउडर, खाने पीने की चीज़ें, एक बॉटल पानी रख लीजिए। हर जगह जो है पानी मिल जाता है वैसे, और क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाएंगे पानी के जो चार्ज भी है बढ़ते जाते हैं, क्योंकि उनका ट्रांसपोर्टेशन का जो चार्ज है महंगा होता है, इसलिए भाई आपको महंगे मिलते हैं। तो इस अगस्त सितंबर अक्टूबर बढ़ते जाता है, वैसे वैसे ठंड बढ़ते जाती है। तो इसलिए हो सके तो अपने साथ आप
थर्माकोट भी रखें, जैकेट तो कंपलसरी रखना ही है आपको। बाकी आपकी यात्रा अच्छी होगी। हर हर महादेव। राइट साइड से स्थित है हमारे भोले बाबा के सेनापति काल भैरव बाबा का मंदिर, जो कि उस तरह से है, लगभग तीन किलोमीटर की दूरी है। तो और पुल क्रॉस होते हुए जा रहे हैं हम बाबा काल भैरव का मंदिर। भैरव बाबा के मंदिर के इस तरफ है भाई अलवरा भंडारा। प्रातः साढ़े नौ बजे से दोपहर दो बजे तक और शाम सात बजे से नौ बजे तक। बस थोड़ा। तो अभी हम यहाँ का भंडारा प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं और भंडारे के प्रसाद का एक अलग ही आनंद है भाई। ये जो ट्रैकिंग है मतलब उतना भी मतलब है नहीं जैसा बोल रहे थे बहुत ऊपर चढ़ाई करना पड़ता है, तो ऐसा नहीं है भाई, आराम से मतलब धीरे धीरे आप चढ़ सकते हैं।
बाबा kedarnath जी के दर्शन के बाद भैरवनाथ जी के दर्शन करना होता है, तभी आपकी kedarnath जी की यात्रा संपूर्ण मानी जाती है। भैरवनाथ जी केदार घाटी की सबसे ऊंचाई में बसे हुए हैं। जब kedarnath जी की यात्रा छः महीने तक बंद हो जाती है तब माना जाता है कि भैरव जी kedarnath मंदिर की रक्षा करते हैं।
और इस तरफ है भाई बाबा के दरबार का वी आई पी काउंटर। अगर आप जैसे जैसे लेट आते जाएंगे तो यहाँ भी भीड़ बढ़ते जाएंगी। अगर सुबह सुबह आ जाएंगे तो आपको जल्दी दर्शन हो जाएगा। मंदिर के ठीक इस तरफ है यहाँ का प्रसादी केंद्र।
मंदिर के नज़दीक ही रेतस कुंड नाम की जगह है और यहाँ भोलेनाथ का नाम लेने से ही बुलबुले निकलते हैं।
ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। तो बाबा केदार का हम दर्शन कर चुके हैं और जैसा कि बताया जाता है कि पांडवों द्वारा जो है यह निर्मित यह मंदिर है, तो इसमें आपको पांच पांडवों भगवान कृष्ण, युधिष्ठिर और बीच में मिलेंगे नंदी महाराज और उसके अंदर गर्भगृह में है हमारे केदार बाबा।
अब आ जाती है टोटल बजट की बात। तो हमारी यात्रा rajnandgaon से लगभग बारह दिन की थी, जिसमें हमने बाबा kedarnath dham, ऊपर स्थित भैरव मंदिर, त्रियोगी नारायण मंदिर, श्री बद्रीनाथ विशाल मंदिर, माना गांव, जोशीमठ स्थित नरसिंह मंदिर आदि के साथ ही साथ तीन दिन हमने वृंदावन एवं मथुरा में व्यतीत किया, जिसका टोटल खर्चा आया हमें लगभग अट्ठारह से बीस हज़ार रुपये, जिसकी अधिक जानकारी आने वाले वीडियो में हम कवर करेंगे।
अगर पैदल यात्रा करेंगे तो थोड़ा सा रुक रुक कर करें तो ज़्यादा बेटर होगा। एक्चुअली थकान हो जाती है, सांस फूलता है, ऐसा होता है। तो आप जितना ज़्यादा रुक के चलेंगे, जैसे हम हम लोग सुबह लगभग साढ़े पाँच बजे से चढ़े थे तो लगभग शाम को साढ़े छः बजे पहुँचे थे। आराम से रुक रुक के रुक रुक के बाबा का नाम लेते जाइए तो दर्शन आसानी से हो जाती है। तो आप भी विजिट करना ना भूलें। आज का वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे। जय श्री केदार, जय जोहार, जय chhattisgarh, जय uttarakhand.